देखिए फैक्ट्री में हर 10 मिनट में helicopter कैसे बनाया जाता है। आप लोगों ने helicopter को आसमान में उड़ते हुए तो बहुत बार देखा होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है कि आखिर ये helicopter हवा में उड़ता कैसे है और इसे फैक्ट्रीज में कैसे बनाया जाता है? अगर नहीं तो बस हमारे इस वीडियो के साथ चिपक कर बैठे रहिए, क्योंकि आज हम आपको helicopter से लेकर बुलेट ट्रेन तक के बनने का पूरा प्रोसेस बताएँगे, जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएँगे। तो बिना एक पल की देरी किए चलिए शुरू करते हैं आज का ये शानदार वीडियो। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Helicopter making process. दोस्तों, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज में helicopter बनाने के लिए सबसे पहले कंपनी helicopter में लगने वाले उसके बॉडी पार्ट्स को तैयार करती हैं, जिसके लिए अलग-अलग तरह के मेटल रॉड और मेटल शीट का इस्तेमाल होता है। फिर इन्हें सीएनसी मशीन की मदद से helicopter के पार्ट्स का रूप दे दिया जाता है। इस फैक्ट्री में काम करने वाले हर इंजीनियर का अपना एक अलग काम होता है और यही इंजीनियर्स हैं जो कि अलग-अलग पार्ट्स को मिलाकर उड़ने वाले helicopter को तैयार करते हैं। जहां कुछ इंजीनियर्स helicopter के मेन रोटर ब्लेड्स बनाते हैं, जिसे हम पंखुड़ी बोलते हैं, और कुछ इंजीनियर्स टेल रोटर ब्लेड्स बनाते हैं, जिन्हें हम पीछे की पंखुड़ी कहते हैं। कुछ इंजीनियर्स helicopter के नीचे का स्टैंड तैयार करते हैं, तो कहीं पर helicopter के इंजन तैयार हो रहे होते हैं। ऐसे ही इंजीनियर्स को अलग-अलग टीम में डिवाइड किया जाता है जो helicopter के अलग-अलग पार्ट्स तैयार करते हैं। और जब helicopter के अलग-अलग पार्ट्स को तैयार कर दिया जाता है तो उसकी पूरी बॉडी फिट करते हैं। हम आपको बता दें कि यहाँ पर helicopter की बॉडी को टेम्पररी फिट किया गया है ताकि इसे अच्छी तरह से पेंट किया जा सके। इसीलिए अभी helicopter में किसी भी प्रकार की मोटर या पंखुड़ी फिट नहीं की गई है। दोस्तों, इस खाली helicopter की बॉडी को फिट करके पेंटिंग रूम में ले जाया जाता है, जहां helicopter को अच्छे तरीके से पेंट कर दिया जाता है। और जब helicopter पेंट हो जाता है तो इन सभी पार्ट्स को helicopter की बॉडी से निकालकर लकड़ी की पेटी में अच्छे तरीके से पैक करके रख दिया जाता है, ताकि इसे फैक्ट्री के दूसरे फिटिंग डिपार्टमेंट में भेजा जा सके। जो दूसरा वाला फिटिंग डिपार्टमेंट होता है वहां पर एक्सपर्ट्स helicopter के सभी पार्ट्स की अच्छी तरह से फिटिंग करते हैं, जहां सबसे पहले तो helicopter के तैयार हो चुके पार्ट्स को उतारा जाता है और फिर शुरुआत होती है helicopter के फिटिंग की। पहले तो helicopter के खड़े होने के लिए स्टैंड फिट किया जाता है, जिसके बाद helicopter की बॉडी में इंजन फिट कर दिया जाता है और फिर helicopter में ब्लेड्स लगाने के लिए इसके ऊपर वाले पार्ट को फिट करते हैं। सारा काम करने के बाद helicopter का स्टैंड helicopter की बॉडी से फिट कर दिया जाता है, जिसके बाद helicopter के पीछे वाले हिस्से को फिट किया जाता है, जिसे टेल बूम कहते हैं। दोस्तों, इस प्रोसेस के बाद टेल बूम में helicopter की लाइट फिट की जाती है और फिर बैलेंस बनाने के लिए स्टेबलाइजर लगाया जाता है और जब ये लग जाता है तो टेल रोटर ब्लेड्स लगाई जाती हैं। और अब helicopter को उड़ाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज मेन रोटर ब्लेड्स फिट किए जाते हैं, जिसमें दो अलग-अलग ब्लेड्स लगती हैं।
इस प्रोसेस के बाद helicopter में विंडो गेट लगाए जाते हैं। और अब दोस्तों helicopter की पूरी बॉडी को एक अच्छा लुक देने के लिए कवर फिट किए जाते हैं। ये सारे काम हो जाने के बाद helicopter में आखिर में फ्यूल डाला जाता है, जिसके बाद आपका helicopter उड़ान भरने के लिए तैयार हो जाता है। पर इसकी टेस्टिंग के लिए इसे बार बार चलाकर टेस्ट किया जाता है। टेस्ट के दौरान अगर सारी चीजें सही से काम कर रही हैं तो फिर helicopter को उड़ाकर गाइड टेस्ट किया जाता है। और इसी प्रकार कंपनी मात्र सात दिन के अंदर helicopter का पूरा काम खत्म करके उसे तैयार कर देती है। बुलेट manufacturing process. एक अच्छी और मजबूत गाड़ी का जिक्र हो तो भौकाल जमाने वाली बुलेट बाइक का नाम सबसे पहले आता है। ये एक ऐसी रॉयल गाड़ी है जिसे चलाना लोग अपनी शान समझते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि लोगों के दिलों पर राज करने वाली ये बुलेट फैक्ट्री में बनती कैसे? दोस्तों, फैक्ट्री में बुलेट बाइक बनाने के लिए बुलेट के इंजन के बाहरी कवर सीएनसी मशीन की मदद से बनाए जाते हैं और फिर इसके अंदर फिट होने वाले इंजन वर्करों द्वारा हाथों से ही तैयार किए जाते हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे वर्कर्स इंजन के अंदर सभी जरूरी पार्ट्स जोड़कर इसको तैयार कर रहे हैं। दोस्तों, जब बुलेट का इंजन तैयार हो जाता है तो इसकी कंप्यूटर द्वारा टेस्टिंग की जाती है। जब टेस्टिंग सही तरीके से हो जाती है तो बुलेट के सभी पार्ट्स को मशीन द्वारा तैयार किया जाता है। बुलेट के पार्ट्स तैयार करने के बाद कारीगर बुलेट की टंकी पर अपने हाथों से डिजाइन तैयार करते हैं। इनके हाथों में इतनी बारीकी होती है कि आप देख सकते हैं कि कभी भी कुछ भी इधर उधर नहीं होता और ऐसा महसूस होता है कि डिजाइन मशीन से तैयार किया गया है। टंकी पर जब डिजाइन बन जाता है तो फिर एक बार इनके ऊपर रोबोटिक मशीन से पॉलिश की जाती है और इसी तरह फैक्ट्री में बुलेट के अलग अलग पार्ट्स तैयार किए जाते हैं। जब ये पार्ट्स तैयार हो जाते हैं तो अब बारी आती है इनकी फिटिंग की, जहां सबसे पहले एक फ्रेम को इंजन पर सेट किया जाता है, जिसके बाद बाइक के दोनों टायर्स, हैंडल और हेडलाइट को कनेक्ट किया जाता है। फिर बाइक की दूसरी ज़रूरी चीज़ें जैसे कि चेन वगैरह सेट की जाती हैं, जिसके बाद बैटरी और वायरिंग सेट की जाती है। और जब एक एक करके सारे पार्ट्स बुलेट बाइक में जाकर फिट हो जाते हैं तब जाकर आपकी बुलेट तैयार होती है। पर काम यहीं पर नहीं रुकता, क्योंकि जब बाइक की पूरी असेंबलिंग हो जाती है तो कन्वेयर बेल्ट की मदद से बाइक की स्पीड और परफॉर्मेंस की चेकिंग होती है कि कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। जब बाइक को पूरी तरह से चलाकर देख लिया जाता है और जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो इसे शोरूम में बेचने के लिए भेज दिया जाता है, जिसे जो भी चलाता है उसका भौकाल अलग ही होता है भाई। ट्रैक्टर मेकिंग प्रोसेस। खेतों पर चलने वाले ट्रैक्टर को आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा, लेकिन आइए अब हम आपको इसके मेकिंग प्रोसेस के बारे में भी बताते हैं। जहां ट्रैक्टर बनाने के लिए सबसे पहले ट्रैक्टर के नीचे का जो इंजन होता है उसके हिस्से को तैयार किया जाता है, जहां सबसे पहले गियर बॉक्स को अटैच किया जाता है, जिसके बाद गियर बॉक्स में गियर ऑयल डाला जाता है और फिर गियर बॉक्स में गियर शाफ्ट लगाकर गियर टेस्ट किए जाते हैं। और जब सब कुछ सही रहता है तो इसे दूसरी जगह ले जाने के बाद इसके अंदर क्लच और ब्रेक पेडल सेट किए जाते हैं। और अब बारी आती है ट्रैक्टर के पावरफुल इंजन को जोड़ने की। इस प्रोसेस के बाद इसमें हाइड्रोलिक लिफ्ट फिट की जाती है और हाइड्रोलिक लिफ्ट में लोअर लिंक जोड़ दिया जाता है। दोस्तों, ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद इसमें हाइड्रोलिक पंप जोड़ दिया जाता है और अब आगे टायर लगाने के लिए इसके अंदर फ्रंट एक्सल भी जोड़ दिया जाता है। अब इसमें ट्रैक्टर को स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट मोटर लगाई जाती है।
ये सभी काम करने के बाद ट्रैक्टर के नीचे का हिस्सा पूरी तरह से तैयार हो जाता है, लेकिन इसे ट्रैक्टर में फिट करने से पहले कंपनी द्वारा कुछ चेक किया जाता है, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है। और जब सब कुछ ठीक ठाक हो जाता है तो इसे अच्छी तरह से जोड़ने के लिए भेज दिया जाता है। और जब ट्रैक्टर के नीचे वाला हिस्सा सूख जाता है तो उसमें पेंटिंग की जाती है और पेंटिंग करने के बाद इसे 150 डिग्री सेल्सियस पर सुखाया जाता है। अब ट्रैक्टर के नीचे वाले हिस्से को दोबारा से असेंबली लाइन में लाकर सभी बॉडी पार्ट्स पर ग्रीस लगाई जाती है। अब दोस्तों रियर एक्सल ऑयल भरा जाता है। अब पीछे के हिस्से में बैठने के लिए सीट लगती है और फिर इसके अंदर तेल की टंकी फिट की जाती है। अब दोस्तों आगे और पीछे दोनों हिस्सों में ट्रैक्टर या टायर लगा दिए जाते हैं और फिर इंजन से फैन और रेडिएटर जोड़ दिए जाते हैं, जिसके बाद ट्रैक्टर पर मॉडल नंबर और इंजन नंबर की प्लेट लग जाती है। ये सारी चीजें हो जाने के बाद ट्रैक्टर के आगे हेडलाइट और हॉर्न वगैरह फिट किया जाता है। और अब दोस्तों ट्रैक्टर के ऊपर वाले कवर को चढ़ाया जाता है और फिर उसमें स्टीयरिंग और ड्राइवर सीट फिट की जाती है। ट्रैक्टर के अंदर जब बैटरी लग जाती है तो कंपनी ट्रैक्टर के ऊपर अपनी कंपनी का लेबल लगा देती है, जिसके बाद ट्रैक्टर पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन जिस तरह हर एक व्हीकल को मार्केट में पहुंचाने से पहले उसका टेस्ट किया जाता है, ठीक वैसे ही ट्रैक्टर के साथ भी होता है। और जब ये ठीक ढंग से चलने लगता है तब जाकर इसे शोरूम में पहुंचा दिया जाता है, जहां पर लोग इसे खरीद कर अपने खेतीबाड़ी के काम को और आसानी से कर सकें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी फटाफट हमें कमेंट करके बताएं और इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल fact mantra को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।